हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे इस YouTube channel Alpha Monitor में बहुत बहुत स्वागत है। रोज़ाना गोलगप्पे खाने से होते हैं इतने सारे फ़ायदे, जानकर चौंक जाएंगे। दोस्तों, इस वीडियो में आपको गोलगप्पे के फ़ायदे ही नहीं बल्कि नुकसान के बारे में भी बताएंगे। आप इसे अंत तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। गोलगप्पा खाना आजकल लोगों की काफ़ी पसंद बन चुकी है, खासकर करें तो लड़कियों की। गोलगप्पा उनका फेवरेट होता जा रहा है और वह गोलगप्पे खाने का मौका कभी नहीं छोड़ती। परंतु क्या आप जानते हैं कि गोलगप्पा खाने से हमारे स्वास्थ्य को बहुत सारे फायदे मिलते हैं, जो इस प्रकार से है। पहला फायदा है वजन कम करता है। आपको जानकर हैरानी होगी लेकिन यह बात बिल्कुल सच है। गोलगप्पे में धनिए पुदीने की चटनी, कच्चा आम मिला होता है, साथ ही हींग की भीनी खुशबू से उसके पानी में जान आ जाती है। सिर्फ हींग क्यों, इमली जैसे मसाले भी इसमें डाले होते हैं। यह पेट को सही रखते हैं, मोटापे को बढ़ने नहीं देते। इसके अलावा अगर आप आटे के बजाय सूजी के गोलगप्पे खाएं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। दूसरा फायदा है मुँह के छालों से आराम देता है। गोलगप्पे के पानी में जलजीरा, इमली और पुदीना होता है। इस तरह तीखा खट्टा खाने से पेट साफ होता है और छालों का पानी निकल जाता है और वह सूख जाते हैं। लेकिन यह भी गलत नहीं है कि बहुत ज़्यादा गोलगप्पे खाने से या उसका पानी पीने से छाले हो भी सकते हैं। तीसरा फायदा है एसिडिटी को ठीक करता है। अगर किसी को एसिडिटी हो गई है तो गोलगप्पा खाने से फ़ायदा मिलेगा। चौथा फ़ायदा है मूड को फ्रेश करता है। कई बार गर्मियों में मौसम की वजह से जी घबराने लगता है और बार-बार कुछ ठंडा खाने या फिर पीने का मन करता रहता है। ऐसे में अगर आप गोलगप्पे खा लें और उसके बाद में पानी पी लें तो आपका मूड फ्रेश हो जाएगा, प्यास भी कम लगेगी। आइए अब इससे होने वाले कुछ नुकसान के बारे में जान लेते हैं। अगर आप इसका सेवन करते हैं तो आपको उल्टी, दस्त, पीलिया, अल्सर, पाचन क्रिया में गड़बड़ी, पेट में हल्का या तेज दर्द, आंतों में सूजन, डायरिया, डिहाइड्रेशन, गोलगप्पे खाने से ब्लड प्रेशर की शिकायत हो सकती है। ये सभी समस्याएं आपको हो सकती है। ज़्यादातर ये समस्याएं इसका बहुत ज़्यादा सेवन करने से होती है, वैसे तो नहीं होती है। दरअसल गोलगप्पे के पानी में बहुत ज़्यादा मात्रा में नमक होता है, इसका सेवन करने से ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है। इसके अलावा गोलगप्पों को तलने के लिए कई बार दूसरे तेल का इस्तेमाल किया जाता है जो पहले से इस्तेमाल किया जा चुका है, जिससे स्वास्थ्य को नुकसान हो सकते हैं। इसके अलावा आप टेस्टी के चक्कर में मिलावटी गोलगप्पों का पानी ना पिएं, आप इस बात का विशेष ध्यान रखें क्योंकि इससे पेट में जलन हो सकती है, एसिडिटी की समस्या हो सकती है और आपके दांत भी खराब हो सकते हैं। शाम के समय या रात में गोलगप्पे खाने से भारीपन हो सकता है और वज़न भी बढ़ सकता है। इसीलिए गोलगप्पे हमेशा दोपहर के समय ही खाने चाहिए, क्योंकि अगर आप रात के समय गोलगप्पे खा लेंगे तो इससे आपकी भूख मर जाएगी, रात को भूख नहीं लगेगी और आपको दूसरी चीज़ें खाने का मन नहीं करेगा और आपका पेट भी खराब हो सकता है। आप इस बात का विशेष ध्यान रखें। उम्मीद करते हैं आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर करते रहें और चैनल को Subscribe कर लें।